Modi surname मामले में rahul gandhi को supreme court से बड़ी राहत मिली है। कोर्ट ने राहुल की सजा पर रोक लगा दी है। कांग्रेस नेता rahul gandhi ने गुजरात उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती दी थी। हाई कोर्ट ने आपराधिक मानहानि मामले में राहुल की सजा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। rahul gandhi की ओर से पेश वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने उनका पक्ष रखा। पहले हम आपको ये बता देते हैं कि rahul gandhi का वो बयान क्या था जिसकी वजह से इतना बखेड़ा खड़ा हुआ है। उन्होंने कहा था कि सारे चोरों के नाम मोदी क्यों होते हैं, और ढूंढोगे तो और मोदी चोर निकल आएंगे, जिसके बाद खूब बवाल हुआ। मानहानि के केस में दो साल की सजा भी हुई। उसके बाद मामला supreme court में चला गया और अब rahul gandhi को supreme court से बड़ी राहत मिली है। चलिए अब हम आपको ये बताते हैं कि सुनवाई के दौरान क्या-क्या हुआ। rahul gandhi की ओर से पेश वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने बहस शुरू की। supreme court ने सिंघवी से कहा कि उन्हें सजा पर रोक के लिए आज एक असाधारण मामला बनाना होगा। supreme court ने इस बीच में कहा कि वे जानना चाहते हैं कि rahul gandhi को अधिकतम सजा क्यों दी गई। कोर्ट ने कहा कि अगर जज ने एक साल ग्यारह महीने की सजा दी होती तो rahul gandhi अयोग्य नहीं ठहराए जाते। कोर्ट की टिप्पणी पर महेश जेठमलानी ने कहा कि supreme court ने पहले rahul gandhi को आगाह किया था जब उन्होंने कहा था कि राफेल मामले में शीर्ष अदालत ने प्रधानमंत्री को दोषी ठहराया है। उन्होंने कहा कि उनके आचरण में कोई बदलाव नहीं आया है। मोदी सरनेम टिप्पणी मामले में rahul gandhi की ओर से पेश वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कई दलीलें दी। उन्होंने कहा कि शिकायतकर्ता पूर्णेश मोदी का मूल उपनाम मोदी नहीं है और उन्होंने बाद में ये उपनाम अपनाया। अब हम आपको ये बताएंगे कि कोर्ट में अब तक क्या-क्या दलीलें दी गई हैं। अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से दी गई दलील में उन्होंने कहा कि मानहानि केस की अधिकतम सजा दे दी गई। इसका नतीजा ये होगा कि rahul gandhi आठ साल तक जनप्रतिनिधि नहीं बन सकेंगे। पूर्णेश मोदी के वकील महेश जेठमलानी ने राहुल का बयान पढ़ा, सारे चोरों के नाम मोदी क्यों होते हैं और ढूंढोगे तो और मोदी चोर निकल आएंगे। जेठमलानी ने कहा कि क्या यह एक पूरे वर्ग का अपमान नहीं है? PM मोदी से राजनीतिक लड़ाई के चलते मोदी वाले सभी लोगों को बदनाम कर रहे हैं।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।